दोस्तों नमस्कार, मैं Rajnish Kumar PVR aquaculture farm से। कैसी मेरी PVR Aqua family? दोस्तों मैं आज आपको एक छोटी सी वीडियो के माध्यम से, जब आप नई Stocking करें या तीन से चार साल आपकी अर्थन पॉन्ड्स को हो जाए तो हमें क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए। आप देख पा रहे होंगे पूरी मट्टी में क्रैक्स आ गए हैं, आप देख पा रहे होंगे पूरी ब्लैक स्लज। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ये शेयर करना चाह रहा हूँ, जब आप मान के चलिए चार से पाँच साल में एवरेज आप एक बार अपनी वाटर बॉडी को पूरा वाटर डीलॉक करके उसको सुखाएं। सुखाने के बाद उसके नीचे आपको ऐसे क्रैक्स मिलेंगे, तो आप ये पूरा स्लज है, आप इसको बाहर निकलवाएं। उसका बेनिफिट क्या रहेगा कि आपने नेक्स्ट फोर इयर्स के लिए वो वाटर बॉडी रेडी कर ली। अदरवाइज जो विलेज के पॉन्ड रहते हैं उनमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम अमोनिया या डिजोल्व ऑक्सीजन की इसी कारण होती है और मछलियों की मोर्टेलिटी इसी कारण से होती है, क्योंकि वो कभी ना तो सूख पाते हैं, ना उनसे स्लज बाहर निकल पाता, ना वो रिपेयर हो पाते हैं। जो हम अपने अर्थन पॉन्ड्स बनाते हैं उनकी डाइक्स क्रैक हो जाती हैं बार बार, जब हमारी हवा चलती है तो उसके कारण वो क्रैक होती रहती हैं। तो अगर हमें वो भी रिपेयर टाइम टाइम पे करानी है। अभी इस वाली वाटर बॉडी में ये एक एकड़ का मेरा पॉन्ड है, मैं इसे रिपेयर करा रहा हूँ और इसमें मैं अपनी कुछ मेरी मरल की सीड है तकरीबन फाइव थाउजेंड में यहाँ पे, वो भी अस्सी से नब्बे ग्राम की हो गई है, उसको मैं स्टॉक करूँगा। तो उसी के लिए मैं इसकी रेडीनेस करा रहा हूँ। मैं देखिए ये सामने देख पा रहे होंगे, जब पानी चलता है और पानी की डेप्थ वेरी करती है तो किस तरीके से कट जाते हैं। तो आप अपने सब अपने फार्म पे सैंड बैग ज़रूर रखें। सैंड बैग रखने का ये बेनिफिट रहता है कि अगर कहीं से कोई रास्ता क्रैक हो रहा है तो आप उसमें उन्हें फिल कर सकते हैं जिससे कि वो ना कटे। देखिए ये अगर मैं आपको दिखाऊं, ये पूरा रास्ता कितना विड्थ है थी इसकी, और अभी बार बार कट के इसकी कितनी विड्थ बची है। तो दोस्तों एक मैं ये शेयर करूंगा, जब भी आप ये खाली कराएंगे और जब दोबारा हमारे रेडी हो जाएगा तो एक साइपरमेथ्रिन एक एकड़ में आप डाल सकते हैं। उसका बेनिफिट क्या रहेगा, कोई भी अनवांटेड फिश रहेगी तो उसकी मोर्टेलिटी हो जाएगी। दूसरा, जब हम वाटर फिल करेंगे तो पानी का पीएच हमें पता ही होगा अपनी वाटर एरिया का, और पीएच अगर कम है तो तकरीबन सौ केजी चूना एक एकड़ में हम जरूर ऐड करें। दूसरी बड़ी बात की ध्यान ये रखनी है। <clears throat> तीसरा, आप फर्मेंटेशन स्टार्ट कर दीजिए। अगर आप फर्मेंटेशन स्टार्ट कर देंगे तो मेन बेनिफिट ये रहेगा कि जब आप सीड स्टॉक करेंगे तो प्लांकटन अवेलेबल हो जाएंगे। मरल के केस में <clears throat> आपको फर्मेंटेशन की कोई आवश्यकता नहीं है। जब आप कार्ब्स कर रहे हो तो आप फर्मेंटेशन जरूर करें। और जितने एजिस रहते हैं, मैं आपको एक एक कोना और दिखाने वाला हूँ।
जहाँ एज होता है वहाँ पे सबसे ज़्यादा डाइक कटती है, तो एज को प्रेफर करें सर्कुलर में। और जो इसकी डाइक की विड्थ रहेगी ये आपको दोबारा से इंक्रीज करानी पड़ेगी। आप देख पा रहे होंगे पूरा। अब ये डाइक देखिए इस साइज़ की हो जाएगी, तो नेक्स्ट फोर इयर्स के लिए ये दोबारा रेडी हो जाएगी। तो दोस्तों मेरी इन छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से आप पोंड को कैसे रिपेयर करें, कैसे आप इसमें नया सीड स्टॉक करें, सीड स्टॉक करने के समय क्या-क्या सावधानियां रखें, ये सब मेरा टारगेट रहता है कि मेरा टारगेट रहता है कि अपने किसान भाइयों को मैं छोटी-छोटी बातें शेयर करता रहूं, जिससे कि वो बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉलो करें एक्वाकल्चर में। तो बने रहें अपने PVR Aqua YouTube channel पर और जानें मछली से रिलेटेड छोटी से छोटी बातें। धन्यवाद।